हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है विंडो 11 में कुछ मिनट के बाद आपका कंप्यूटर का स्क्रीन टर्न ऑफ हो जाता है तो उसको कैसे फिक्स करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको क्या करना है, कंट्रोल पैनल ओपन कर लेना है। कंट्रोल पैनल ओपन करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आप डेस्कटॉप के ऊपर आइकन होगा या तो आप यहाँ पे क्लिक करके ओपन कर लीजिएगा, या नहीं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च बार में जाना है। सर्च बार में जाने के बाद यहाँ पे आप सर्च कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको कंट्रोल पैनल दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से कंट्रोल पैनल ओपन हो जाएगा। दोनों में से किसी एक तरीके से यहाँ पे आपको कंट्रोल पैनल ओपन कर लेना है। कंट्रोल पैनल ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, मान लीजिए यदि आपके केस में भी इस तरह से दिखता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे आपको लार्ज आइकन सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपके केस में भी इस तरह से आइकन आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे पावर ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे चेक कर लेना है आपका सिलेक्शन कहाँ पे है। यदि आपने बैलेंस के ऊपर सेलेक्ट कर रखा है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे चेंज प्लान सेटिंग दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेगा यहाँ पे टाइमर सेलेक्ट होगा तो आपको क्या करना है, यहाँ से क्लिक करके आप जितना टाइम के बाद इसको टर्न ऑफ करना चाहते हो वो सेलेक्ट कर सकते हैं, या नहीं तो आप चाहते हैं कि आपका कंप्यूटर का स्क्रीन कभी भी टर्न ऑफ ना हो तो इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे नेबर सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे भी आपको नेबर सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देना है। ऐसे ही मान लीजिए यदि आपके केस में हाई परफॉर्मेंस सेलेक्ट होगा तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे भी सेम तरीका आपको क्या करना है, यहाँ पे नेबर, यहाँ पे भी आपको नेबर सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद आपका ये जो प्रॉब्लम आ रहा था वो प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.